नमस्कार, Destination IAS के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। RAMBAAN Series जो कि हम लोग bpsc 70वीं के मेंस आंसर राइटिंग को ध्यान में रखकर चला रहे हैं, उसी के history सेक्शन में आज एक क्वेश्चन और हम लोग देख रहे होंगे, विच इज महालवाड़ी व्यवस्था। अगर ये क्वेश्चन आपसे 8 मार्क्स या 7 मार्क्स के शॉर्ट नोट्स के तौर पर पूछे तो क्या ऐसा आप लिखें जिसके कारण आपको 5-6 मार्क्स मिले, उस चीजों पे आज हम लोग बात करेंगे। और आप ही लोगों में से किन्हीं के द्वारा ये लिखी गई कॉपी है, देखेंगे कि इसमें क्या बड़ा शानदार लिखा हुआ है और क्या 2-3 चीजें और आप इसमें ऐड कर सकते थे जिसके बिहाफ पर आंसर बेहतर होता। आज थोड़ा अलग फॉर्मेट से चलते हैं, चीजें जो भी इंपॉर्टेंट है उसको बाद में हम लोग देखेंगे, पहले इस कॉपी को ही रिव्यू कर लेते हैं कि इस कॉपी में इन्होंने क्या लिख रखा है। ब्रिटिश जब भारत में अपना शासन स्थापित किया उन्होंने, तो ज्यादा से ज्यादा कर अर्जित एवं राजस्व को बढ़ाने के लिए भू राजस्व व्यवस्था को जन्म दिया। एक, अ, बार सोच के देखिए कि स्टैंडर्ड हिंदी आपको नहीं लगेगा, इस लाइन को और बेहतर किया जा सकता था। जैसे कि अंग्रेजों ने जब भारत में अपना शासन स्थापित किया, ब्रिटिश जब भारत में अपना शासन स्थापित किया, मे भी उतना परफेक्ट लाइन नहीं लग रहा है, ठीक है ना। और इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन पे थोड़ा कॉपी चेक करने वाला ज्यादा ही ध्यान देते हैं, तो इस चीज को एक बार ध्यान रखेंगे कि प्रॉपर फॉर्मेटिंग होनी चाहिए आपके सेंटेंस के। बाकी बातें चीज, चीजें सही लिखी हुई हैं कि बेसिकली जो ब्रिटिशर्स थे उनका जो मेन मोटो था वो यही था कि अधिक से अधिक यहाँ से टैक्स कलेक्ट किया जाए, और चूँकि उस समय प्राइमरी सेक्टर ज़्यादा डेवलप था तो इन लोगों ने क्या किया, अलग-अलग प्रकार की भू राजस्व व्यवस्था को जन्म दिया। इसी के अंतर्गत भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में स्थानीय आर्थिक सामाजिक स्थितियों को ध्यान में रख के अलग-अलग भू राजस्व व्यवस्था को अपनाया गया और इन्हीं में से एक महालवाड़ी व्यवस्था है। अब इससे बेह-, बेहतर इंट्रोडक्शन क्या हो सकता है ना कि मुख्यतया 3 भू राजस्व व्यवस्थाओं को अपनाया गया, उनमें से एक महालवाड़ी है। तो थोड़ा अगर नाम भी अगर आप जमींदारी और रैयतवाड़ी का मेंशन कर देते ना तो चीजें आपके फेवर में ज्यादा होती। यह व्यवस्था भारत के उत्तर पश्चिमी भागों में प्रारंभ किया गया था। यह मुख्यतया मध्य प्रदेश, पंजाब के क्षेत्र और उत्तर पश्चिम के शेष क्षेत्र में लागू किया गया था। ये लाइन अच्छा है कि उत्तर पश्चिम के भाग में प्रारंभ किया गया था। इसी चीज को और ऑब्जेक्टिव तरीके से आप बता सकते थे। उस समय मध्य प्रदेश नहीं कहा जाता था, मध्य प्रांत ज्यादा बेहतर शब्दावली है।
उत्तर पश्चिमोत्तर प्रांत ज्यादा बेहतर शब्दावली है। उसके अंतर्गत, उसके अतिरिक्त पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश। आप एक बार मैप पर इन चीजों को अगर मार्क करेंगे ना, जैसे यहाँ पर आपने रैंडमली एक फोटो बना दिया है, इसी में अगर ये बता दिया जाता है कि ये पंजाब है, ये आपको पश्चिमी उत्तर प्रदेश है, ये आपको मध्य प्रांत है और ये आपको उत्तर पश्चिमी प्रांत है, तो आपके मार्क्स थोड़े आधा एक नंबर और बढ़ जाते। ठीक है, अगली लाइन आपने बड़ी शानदार लिखी हुई है जो कि यूनिवर्सल लाइन है कि जो भी तात्कालिक भारत था उसके 30% भाग पर इसको अपनाया गया। तात्कालीन भारत आपको शब्दावली अगर इस्तेमाल में आप ला रहे हैं तो संभवतः गलत है, ज्यादा बेहतर है कि ब्रिटिश भारत या ब्रिटिश आधिपत्य के अंतर्गत जो भी भारतीय क्षेत्र था उसके 30% भाग पर इस चीज को अपनाया गया और इस व्यवस्था को 1819 ईस्वी में हॉल्ट मैकेंजी ने लागू किया था। ठीक है, यहाँ तक की चीजें अच्छी हैं, बस गलती ये थी कि उत्तर पश्चिमी भागों में जो है उसको चार बाइफरकेट करके मैप में आप दिखा सकते थे। हॉल्ट मैकेंजी की कहानी सही है, लेकिन तत्कालीन भारत जो शब्दावली है ना उसके उससे बेहतर है ब्रिटिश आधिपत्य वाले भारत। उसके अगले में देखिए क्या लिख रखा गया है। इस व्यवस्था के अंतर्गत एक गांव को महल मानकर गांव के मुखिया को लगान वसूली का अधिकार दिया जाता था, जो राजस्व को एकत्र करके कंपनी को दे दिया करता था। बड़ी शानदार और सिंपल लाइन है, इस लाइन को आप बहुत इजीली क्या कर सकते हैं, मेंटेन कर सकते हैं। इस व्यवस्था में किसानों से मनमाने तौर पर लगान वसूल किया जाता था, जिससे किसानों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा, जैसे छोटे किसानों पर अत्याचार बढ़ा, किसान ऋण के बोझ से दब गए और लगान में किसानों को कोई राहत नहीं मिलती थी। ठीक है, अब बाकी दोनों लाइन तो बड़ी अच्छी है, लेकिन ये देखिए लगान में किसानों को कोई राहत नहीं मिलती थी। आपदा जैसी परिस्थितियों में, जैसे अकाल हो गया, में लगान से किसानों को कोई राहत नहीं मिलती थी। ज्यादा बेहतर लाइन है, इसको थोड़ा और अच्छा किया जा सकता था। ब्रिटिश द्वारा लाई गई इस व्यवस्था के कारण किसानों की जो दशा है वो दयनीय हो गई। गलत आपने वर्तनी लिख रखी है, उसको सुधार देंगे। और जो कंपनी की आर्थिक साख है वो मजबूत होती गई। ओवरऑल ठीक ठाक है, चार नंबर लायक आंसर है आपका, चार साढ़े चार लायक है। दो चीजें आपने मिस कर दी जमींदारी सिस्टम से अलग, इसमें आप क्या लिख सकते थे। पहला चीज तो आपको लिखना चाहिए था कि इसमें जो लगान की दर थी ना वो परिवर्तनशील थी।
एक कीवर्ड आपने मिस किया। हुआ ये कि जमींदारी सिस्टम अंग्रेज़ों को जब पहली बार उन लोगों उन लोगों ने इन तीनों में से किस चीज़ को इंप्लीमेंट किया? जमींदारी को इंप्लीमेंट किया। जमींदारी में क्या कर दिया गया? लगान की दर स्थायी कर दी गई। और जबकि जमींदार एक्चुअली में बहुत ज़्यादा लगान वसूलते थे और सारा का सारा सरप्लस वो अपने घर में रख लेते थे तो अंग्रेज़ों को समझ में आया कि हमेशा हमेशा के लिए सेटलमेंट, परमानेंट सेटलमेंट में भी जमींदारों के लिए बेहतर हो सकता है, हमारे लिए उतना बेहतर नहीं है। इसीलिए इन लोगों ने लगान की जो दर थी ना, उसको परिवर्तनशील रखा। इसके अतिरिक्त दूसरा एक पॉइंट आप क्या लिख सकते थे कि इतने बड़े पैमाने पर मोहल्लों को संगठित करने के लिए आपको मैप वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, कि कहाँ पर कौन सा गाँव अवस्थित है, इस चीज़ के लिए बड़ी संख्या में आपको मानचित्र बनाए गए। ये काम किया गया मार्टिन बर्ड के नेतृत्व में और इसीलिए मानचित्रों के जनक के तौर पर इस व्यक्ति को जाना जाता है नॉर्थ इंडिया में। तो ये दो फैक्टर अगर आप अपने आंसर में इंक्लूड कर देते, जैसे हॉल्ट मैकेंजी का नाम सारे लोग लिखते हैं, ठीक है, ये बर्ड साहब का नाम अगर आप लिख देते तो आधा एक नंबर एक्स्ट्रा मिल जाता। प्लस ये लगान दर परिवर्तनशील थी, अगर इस चीज को भी अगर आप लोग इंक्लूड कर पाते तो भी आपका आंसर में आधा एक नंबर मिल जाते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से, हालाँकि ओवरऑल ये प्रयास बड़ा अच्छा है, दो पन्ने में कोई आप रामचरितमानस नहीं लिख सकते हैं, ठीक है। मोटे तौर पर आपने अच्छा आंसर लिख रखा है, यही दो तीन पॉइंट को ऐड ऑन कर लेंगे, आपका आंसर और भी अच्छा हो जाएगा। आप लोगों में से भी जो लोग bpsc Mains देने के बारे में सोच रहे हैं, वो लोग भी अपनी कॉपी लिख करके हम लोगों के व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं, पहला चीज। दूसरा चीज की इस चीज को दिमाग से निकाल दीजिए कि मेरा पीटी क्लियर होगा, उसके बाद हम मेंस आंसर राइटिंग में लगेंगे। अभी से अगर आप लोग अपने आंसर राइटिंग में नहीं लग रहे हैं तो समझिए कि पीटी निकालने के बाद भी आप फाइनली सेलेक्ट नहीं होने वाले हैं, ठीक है। तो जुड़िए हमारे इस मेंस आंसर राइटिंग RAMBAAN Series से और अपनी तैयारियों को और धारदार बनाइए। मिलते हैं ऐसे ही किसी मेंस आंसर राइटिंग वीडियो में, जिसमें किसी और क्वेश्चन के प्रॉपर आंसर को हम लोग फॉर्मेटिंग कर रहे होंगे। धन्यवाद।